Hello students, today I am teaching you GK lesson 48 branches of science. Branches of science का मतलब क्या होता है कि विज्ञान की शाखाएँ। आपने पढ़ा होगा कि साइंस की बहुत सारी ब्रांचेज होती हैं, उसमें से कई के कई नाम हैं। जैसे science is a branch of knowledge which involves observations and experiments. Science क्या है? साइंस में जो है बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स और ऑब्जर्वेशंस इन्वॉल्व होते हैं। तो यहाँ पर कुछ ब्रांचेज की वो उन्होंने ए, वो दे रखे हैं। Write the names of following branches of science with the help of utility box. Utility box यहाँ पर दे रखा है, इससे आपको और ये सेंटेंसेस दे रखे हैं, इन सेंटेंसेस को पढ़कर आपको उस साइंस की ब्रांच को आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी साइंस की ब्रांच है। जैसे द फर्स्ट है the science of predicting one's future. वो कौन सी साइंस है जिसमें किसी के फ्यूचर के बारे में बताया जाता है, यानी कि एस्ट्रोलॉजी। एस्ट्रोलॉजी में जिसे ज्योतिष विज्ञान कहते हैं हिंदी में, तो एस्ट्रोलॉजी भी एक साइंस में आती है जिसमें किसी के फ्यूचर को बताया जाता है, तो इसको क्या कहते हैं? एस्ट्रोलॉजी। सेकेंड है the science of drawing maps and charts. ऐसी कौन सी साइंस है जिसमें कि चार्ट्स और मैप का अध्ययन किया जाता है? जो चार्ट्स और मैप आप पढ़ते हो तो आप सोचो ज्योग्राफी के अंतर्गत नहीं आते हैं, यह अलग से इसकी एक ब्रांच है और यह है कार्टोग्राफी। इसके क्या कहते हैं? Cartography. Then the study of living things like plants, animals, human etcetera. Science की वो कौन सी ब्रांच है जिसमें प्लांट्स, एनिमल्स और ह्यूमंस के बारे में यानी लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ते हैं, क्योंकि प्लांट्स भी लिविंग थिंग्स में आते हैं, that is called the biology. उसे क्या कहते हैं? जीव विज्ञान हिंदी में कहते हैं। The study of human and animal behaviour, वो कौन सी साइंस की ब्रांच है, वो कौन सी वो ब्रांच है जिसमें ह्यूमन पर्सन का, ह्यूमन का और एनिमल का बिहेवियर को जो है वो ऑब्जर्व किया जाता है, उसको उसकी स्टडी की जाती है। That is called the psychology. वो कौन सी है? वो साइंस साइकोलॉजी, जिसे कहते हैं मनोविज्ञान हिंदी में कहते हैं। या आपके यहाँ जो बड़े लोग, बड़े भाई बहन हैं वो पढ़ते होंगे ये सब्जेक्ट, उनसे पूछेगा। इसमें ह्यूमन बींग्स के बारे में स्टडी किया जाता है, उनके बिहेवियर के बारे में, ह्यूमंस और एनिमल्स के बिहेवियर के बारे में स्टडी किया जाता है। फिर है the scientific study of celestial bodies, celestial bodies like sun, stars, moon, planets etcetera. जो ये इस तरह की बॉडीज हैं, सन है, स्टार्स हैं, मून है, प्लैनेट है, इनके बारे में जो अध्ययन किया जाता है वो किस में आती है? एस्ट्रोनॉमी। इसे कहते हैं हिंदी में खगोलीय विज्ञान, खगोल विज्ञान जिसे कहते हैं। जितना आपका सन, मून और स्टार्स, स्काई, इस जो प्लैनेट्स वगैरह के बारे में जिस स्टडी की जाती है वो किस में आती है? एस्ट्रोनॉमी।
कंफ्यूज मत होइएगा, this is astronomy and this is astrology. Astrology होती है कि किसी के फ्यूचर के बारे में बताती है और एस्ट्रोनॉमी वो प्लैनेट्स के बारे में बताती है, मून, सन, स्टार्स, इनके बारे में बताती है। इसे खगोल विज्ञान कहते हैं। The study and practice of growing flowers, fruits, vegetables etcetera, इसके बारे में जिसकी स्टडी की जाती है that is called the horticulture. Horticulture कहते हैं इसको। जो है ये फार्म हाउस वगैरह में जो लोग इसकी स्टडी करते हैं तो ये क्या होता है, हॉर्टिकल्चर कहलाता है इसको, कृषि विज्ञान जिसे कहते हैं। The study of elements of compounds, compounds की जो एलिमेंट्स, जो एलिमेंट्स के कंपाउंड्स का अध्ययन किया जाता है that is called the chemistry, है ना। अणु परमाणु पढ़ा होगा ये सब, ये आपका केमिस्ट्री में आता है। The study of oceans, oceans की स्टडी की जाती है ओशनोग्राफी, किसमें की जाती है, oceanography. The study of numerical information its analysis, और न्यूमेरिकल जो न्यूमेरिकल जो नंबर्स होते हैं, जो उनकी जो बहुत ज़्यादा की वो की जाती है, जो न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशन की स्टडी की जाती है उसको कहते हैं स्टैटिस्टिक्स। वो सब्जेक्ट है स्टैटिस्टिक्स। इसको, इसको भी जो है ये इसमें न्यूमरल, न्यूमेरिकल नंबर्स का अध्ययन किया जाता है, बहुत ज़्यादा डीप डेप्थ होती है इसमें इसकी। The study of the properties of matter, और प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर की जो वही यानी कि किसी भी वस्तु का जो माप, माप तौल जैसे जो अध्ययन किया जाता है वो सब फिजिक्स में आता है। उसकी जो भौतिकी जितनी भी गणना होती है वो सारी फिजिक्स में आती है, इसके भौतिक विज्ञान कहते हैं। तो ये आपकी साइंस की ब्रांचेज हैं और इसमें इनका स्टडी इनको किया जाता है। जब आप बड़े होंगे तो आप इनको स्टडी करेंगे। So do this chapter in your book and learn it. Okay, thank you.